So what's up guys welcome back to another video और आज के वीडियो में हम बात करेंगे notice on normalisation method by IMU तो अगर आप कंटिन्यूसली विजिट करते रहते हो I M U dot E D U dot in पर तो अभी तक आपको नोटिस पढ़ने को मिल चुका होगा। और इससे रिलेटेड और भी इन्फॉर्मेशन जो भी दे रखे सब पढ़ लिए होगे। बट कुछ लोगों ने नहीं पढ़ा और उनसे पहले बता दो कि Normalisation मेथड क्या है, उसके बारे में अगर आपको जानना है तो इसे मेरा पहले वाला वीडियो जरूर देखना। वो देखोगे तो आपको Normalisation मेथड क्लियर हो जाएगा, कैसे ये काम करता है और कैसे ये पिछले साल अप्लाई हुआ था। तो वो सब क्लियर होने के बाद ही ये वीडियो देखना ताकि आपको पूरा वीडियो समझ में आए। से पहले आपको ये दो चीज़ बताना बहुत जरूरी था। सबसे पहला है application for admission to programs of IMU for academic year 2021-22 and DNS Feb batch 2022। ये जो नया वाला डैशबोर्ड आपका रिलीज हुआ है जब से ये Normalisation का नोटिस इन लोगों ने रिलीज किया था, तो नए वाले डैशबोर्ड में एक तो इन्होंने एप्लीकेशन का डेट भी बढ़ा दिया है जो कि हो गया लास्ट डेट ट्वेल्थ ऑफ सितंबर। तो अगर अभी तक आपने IMU CET का फॉर्म फिल नहीं किया तो आपके पास एक और चांस है फिल करने का। अगर आपने फॉर्म कंप्लीट नहीं किया तो जाकर वहाँ से फॉर्म कंप्लीट कर दो। न्यू रजिस्ट्रेशन भी हो रहा है तो अगर आपने रजिस्टर भी नहीं किया तो वो भी कर सकते हो, पूरा प्रोसेस कर दो अगर आपको ज्वाइन करना है कॉलेज या कैंपस कोई भी। तो everyone meeting the criteria of 60% in PCM and 50% in English will get a rank. ये मेरे को एक स्क्रीनशॉट मिला था जो कि IMU का ऑफिशियल से मेल था, तो अगर वो स्क्रीनशॉट मिलता है तो मैं वीडियो पे अटैच कर दूंगा, आप पॉज करके पढ़ सकते हो। तो उसमें ये क्लियरली मेंशन था कि जिसके भी 60% पीसीएम में है और 50% इंग्लिश में, जो कि मतलब एकेडमिक क्राइटेरिया है IMU CET के लिए, तो अगर आप ये पास करते हो तो आपको कुछ ना कुछ रैंक मिल ही जाएगा। तो बहुत लोगों के टेंशन था कि 62% है मेरे, 63% है, मैं इस कंपनी से स्पॉन्सर्ड हूँ, तो क्या मेरे को रैंक एक ऐसा मिलेगा या नहीं मिलेगा कि मैं ज्वाइन कर पाऊंगा कि नहीं, कंपनी मेरी स्पॉन्सरशिप बची रहेगी। तो अभी तो स्पॉन्सरशिप का ये सीन होता है जब Normalisation होता है कि बस आपको एक IMU CET में रैंक आना चाहिए। तो आपके पास 62% है, आप कंपनी से स्पॉन्सर्ड हो, तो आपका एक चीज़ फिक्स हो गया यहाँ से कि आपको रैंक मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे क्लियरली मेल में मेंशन है कि 60% और 50% इन इंग्लिश वाला अगर आप क्राइटेरिया अगर आप फॉलो कर लेते हो तो आपको कोई ना कोई रैंक मिल जाएगा। तो यहाँ से आप लोग के लिए एक बहुत ही ज़्यादा टेंशन रिलीज करने वाली बात हो गई है और आपका स्पॉन्सरशिप कैंसिल नहीं होगा। तो गाइस अभी बात कर लेते हैं नोटिस के बारे में। तो नोटिस कुछ ऐसे स्टार्ट होता है कि cancellation of IMU CET ये सब वगैरह, तो आपको रैंक सर्टिफिकेट कैसे मिलेगा। अब यूजी प्रोग्राम के लिए जिससे आपको मतलब है अभी फिलहाल तो बीएससी बीटेक डीएनएस के लिए, उनके लिए आपका ट्वेल्थ स्टैंडर्ड मार्क्स से आपको Normalisation प्रोसेस में रैंक मिलेगा। तो अब ये ट्वेल्थ स्टैंडर्ड क्लियरली लिखा है, पीसीएम इंग्लिश वगैरह और जो आपका टॉप फाइव सब्जेक्ट का रैंक परसेंटेज होता है वो कुछ नहीं लिखा है, तो वो लोग अभी इसका इन्फॉर्मेशन नहीं दे, दे रहे हैं। बट जहाँ तक मेरे को पता है वो PCM percentage plus English percentage ही देखते हैं। और एमबीए और एमटेक के लिए कि उनका जो यूजी मार्क्स होगा, जो कि उन्होंने अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम में जो भी मार्क्स लाया होगा, जो भी सेमेस्टर में एट सेमेस्टर लास्ट सेमेस्टर जो भी ऐसा होता है उनका, उसके बेसिस पे उनको आप रैंक सर्टिफिकेट Normalisation प्रोसेस में मिलेगा। अब यहाँ से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट नोटिस शुरू होता है, जैसे कि यहाँ पे लिखा है since the ranking is based on academic marks, तो आपका एकेडमिक डिटेल जो भी होना चाहिए इस फॉर्म में, जो भी आपने फिल कर रखा है वो काफ़ी सही फिल करना होना चाहिए, मतलब एग्जैक्ट आपने जो पाया है वही, और अगर आपने फिल नहीं किया तो उसको फिल कर दो, क्योंकि उस टाइम तक बहुत लोगों का रिजल्ट नहीं आया था जब एप्लीकेशन फॉर्म खुला था। तो अभी आ गया है, पूरा सही से जाके फॉर्म फिल करो। और पोर्टल खुल चुका है नए एप्लीकेंट्स के लिए भी। तो ट्वेल्थ सितंबर तक आपके पास पूरा चांस है, अगर आपने फॉर्म फिल किया है तो जाके एक बार अपना पूरा एकेडमिक डिटेल सही से मैच कर लो, और अगर नहीं फिल किया तो आपके पास चांस है फिर से नया एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का। वन थाउजेंड का एप्लीकेशन फॉर्म होता है, जाके फिल कर लो अगर आपको कोई भी कैंपस अगर ये सब ज्वाइन करना है मर्चेंट नेवी तो। और आपका इसी में देखो पूरा स्टेप वाइज दे रखा है। All the register registered candidate, जितने भी रजिस्टर्ड कैंडिडेट्स हैं, यहाँ से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट आपका पॉइंट शुरू हो रहा है। और मैं एक एग्जांपल भी दूंगा लास्ट ईयर का, जो आपको मतलब बहुत ही ध्यान से सुनना है। अभी देखो क्या लिखा है, all the registered candidates are required to log in and carry out the following without fail. Please verify all the detail enter in academic page and update the entries if necessary. Some of the critical details are to be verified are the following. इसके बारे में बात करेंगे, बाद में बात करेंगे। अभी देखो आप जब अपना एप्लीकेशन डैशबोर्ड पे अपना लॉगिन करते हो IMU के वेबसाइट पे जाके, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से जाके आप लॉगिन कर सकते हो। अपने डैशबोर्ड पे पहुँचोगे, वहाँ एकेडमिक सेक्शन में जाओगे तो आपके पास एडिट का ऑप्शन आ चुका होगा। वहाँ पे आप अगर आपने अभी तक फॉर्म डिटेल अपने नहीं भरे हैं, टेंथ का तो भर ही चुके होंगे, टेंथ का आप चेंज भी नहीं कर सकते, सिर्फ ट्वेल्थ का चेंज करने का ऑप्शन आपको मिलेगा। ट्वेल्थ में आप जाओगे, एडिट करोगे, अगर आपने फॉर्म अपना रिजल्ट का डिटेल वहाँ पे फॉर्म फिल नहीं किया है तो आपको फिल करना है वहाँ पे। और एक बार फिर से अगर आपने फिल कर भी लिया है तो फिर उसको री वेरीफाई करो। अब यहाँ पे मैं बताऊँ लास्ट ईयर क्या हुआ था, लास्ट ईयर भी सेम सीन था, Normalisation का सीन हुआ था बहुत ही बेकार, कि एक मेरी फ्रेंड है वो टोटली स्पॉन्सर्ड वगैरह सब कुछ हो चुका था, बट जब ये नोटिस आया Normalisation का तो साथ में नोटिस आया था कि आप लोग पूरे जाके फिर से वेरीफाई कर दो, पूरे डिटेल को फिर से फिल कर दो। तो मैं उस टाइम क्या किया था, मैं मेरे को तो इतना ज़्यादा ये थोड़ा सा वो लगा था, पेचीदा लगा था कि मैं जाके उसको चार पाँच बार अपना अपना खुद का डिटेल मैं बार बार एडिट करके कंफर्म कर रहा था। कंफर्म करने का भी ऑप्शन आता है जब आप एडिट करते हो तो, तो मैं चार पाँच बार किया और उसने नहीं किया था तो उसका स्पॉन्सरशिप तो रह गया, बट उसको सीटी में कोई रैंक नहीं मिला क्योंकि उसको कंसिडर ही नहीं किया गया, क्योंकि उसने एडिट नहीं किया था या फिर फिल करके फिर वेरीफाई नहीं किया या कंफर्म नहीं किया, क्या सीन था, बट तो उसका नेम नहीं आया रैंक लिस्ट में। तो ये मैं बोलूँगा कि आप ज़रूर से जाके लॉगिन करो, यहाँ पे इसीलिए लिखा हुआ है प्लीज़ वेरीफाई। फिर से जाओ एडिट पे क्लिक करो, अगर आपने फिल कर रखा है तो फिर से फिल करो, फिर से अपना मार्कशीट उठाओ, वहाँ से उठा के मार्क्स फिर से फिल करो और कन्फर्म करो। ये एक बार ज़रूर कर लेना। और आपको क्या क्या चेक करना है, ensure that the maximum mark and obtain marks are correctly entered. उसमें पीसीएम के ही शायद मार्क्स पूछे होते हैं और इंग्लिश के, तो आप कितने आउट ऑफ कितने में से लाए हो, क्या लाए हो, तो वो सही से आपको फिल करना है। Ensure that correct school board names are selected for twelfth standard and tenth standard. आपका जो बोर्ड ऑफ एजुकेशन होता है, C B S E board, I C S E और स्टेट बोर्ड जो भी है, सही से सेलेक्ट होना चाहिए, क्योंकि ये सब बाद में चेक भी होता है। अगर आप ऐसा है कि गलत फिल कर देते हैं, Normalisation में अच्छा रहेगा, ऐसा कुछ नहीं होता है, सिर्फ आपके फिल करने से नहीं, आपका मार्कशीट भी वेरीफाई होता है एक एक करके। तो आप ऐसा नहीं कि आप गलत फिल करके बच जाओगे, तो वो सब भी आपको ध्यान में देना है।
Ensure that equivalent percentage marks are entered if the grade points are shown in the marksheet. बहुत लोगों को होता है ग्रेड पॉइंट मिलता है, जैसे सीबीएसई में सीजीपीएस सिस्टम था तो उसको आप 9.5 से मल्टीप्लाई कर सकते हो तो आपका एक परसेंटेज मिल जाता है। तो वो वाला आपको परसेंटेज ही उसमें डालना है, आपको ग्रेड पॉइंट्स उस सेक्शन में नहीं डालना है। इसके लिए आप थोड़ा सा मतलब ये वाला भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। If decimals are to be entered limited to two decimal, आपको राउंड ऑफ करके अपने दो ही डेसिमल्स तक आपको अपने परसेंटेज लिखने हैं। Ensure that year of passing for class twelfth standard is correctly picked. Year of passing आपका सही से पिक किया होना चाहिए। अगर आपने 2021 किया है तो 2021 ही डालोगे, 2020 तो 2019 तो 19। अब यहाँ पे बहुत लोग पूछ रहे थे मेरे से, प्राइवेट मैसेज कर रहे थे, डीएम कर रहे थे कि आपका ये क्या ख्याल है कि आप 2019 वालों को कैसे ये लोग ट्रीट करेंगे, 2020 वालों को कैसे ट्रीट करेंगे, 2021 वालों को कैसे ट्रीट करेंगे। तो इसका आंसर मैं नहीं दे पाऊंगा और शायद IMU भी आपको ना दे, क्योंकि ये थोड़ा सा आर्गूमेंट वाला टॉपिक हो जाएगा। आप जो भी है कोरोना की वजह से हुआ तो आप कुछ उसमें कर नहीं सकते। If you have select option for others for any entry, हाँ अब कुछ लोग होते हैं कि जिनका उसमें ऑप्शन नहीं होता है बोर्ड स्कूल बोर्ड सेलेक्ट करने के लिए, तो उसमें अदर्स सेलेक्ट कर लेते हो, तो उसमें आपको क्लियरली वेरीफाई करना है क्या है आपका कॉलेज, क्या सीन है, तो उसमें आपका मतलब सही से पूरा एकदम अपने बोर्ड के बारे में इलेबोरेट करना है। तो मोस्ट ऑफ द बहुत कम लोगों का ऐसे रेयर ये होता है जिसमें अदर्स सेलेक्ट करना पड़ता है, बाकी सबको C B S E, I C S C, I S C और जो भी उनका बोर्ड है वो मिल ही जाता है। एनसीसी सर्टिफिकेट डिटेल्स, अपना एनसीसी सर्टिफिकेट का डिटेल्स और जो एनसीसी सर्टिफिकेट है वो सही से अपलोड करना है। उसके बाद if you find that everything had been entered correctly in earlier itself then you can complete the verification process by clicking the confirm button at the end. यही मैं बोल रहा था कि अगर आपको पता है कि आपने सब सही फिल किया ही है तब भी आपको लॉगिन करके एक बार ये कंफर्म बटन जरूर दबाना है। तो इसके लिए आप तैयार रहना, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये स्टेप है और आपको ये करना ही है अगर आपको आ, कोई भी रैंक चाहिए, नहीं तो आपका ये एप्लीकेशन फॉर्म कंसीडर नहीं करेंगे। And the fourth point is result awaited. देखो बहुत लोग थे जब एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर रहे थे तो रिजल्ट अवेटेड डाल देते क्योंकि उनका रिजल्ट उस टाइम तक नहीं आया था, बट अभी आ चुका है तो जाके वहाँ पे एडिट ऑप्शन पे क्लिक करो, सारे डिटेल्स सही से भरो, एकेडमिक डिटेल्स और कंफर्म करो। और यहाँ पे कुछ लोग हैं इंप्रूवमेंट कैंडिडेट्स, उनका मेरे को सीन थोड़ा सा अलग लग रहा है क्योंकि मेरे को सीबीएसई का पता चला इंप्रूवमेंट रिजल्ट आएंगे आपको थर्टीएथ ऑफ सितंबर को और लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन है ट्वेल्थ ऑफ सितंबर को। तो ये मेरे को थोड़ा सा अनफेयर लगा कि उनका क्या होगा कैसे होगा। तो मैं ऐसा एक मेल IMU को किया हूँ, थोड़ा सा ऑफिशियल मेल कि आप इस पर थोड़ा सा देखो कि क्या करना है इनका। अगर उस मेल का रिप्लाई आता है, मेल आपको पढ़ने को मिल जाएगा, स्क्रीन पे पॉज करके पढ़ सकते हो। अगर उस मेल का रिप्लाई कुछ भी आता है इनके इम्प्रूवमेंट कैंडिडेट्स के लिए मैंने वो मेल किया है क्योंकि वो लोग को भी पूरा उनका राइट है कि वो लोग को रैंक मिले, जो भी वो लोग मतलब पढ़ के एग्जाम दे रहे हैं उनको उस बेसिस पे मिले रैंक। तो मैं वो मेल कर चुका हूँ, अगर मेल का रिप्लाई आता है IMU की तरफ से तो मैं उस पर एक वीडियो बना के आपको समझा दूंगा कि क्या क्या होगा इंप्रूवमेंट कैंडिडेट्स वालों का सीन। नहीं तो ट्वेल्थ सितंबर तक तो आपका रिजल्ट आने वाला नहीं है, तो आप क्या ही उसमें फिल करोगे। अगर आपका सिक्सटी परसेंट से कम है तो आप क्या उसमें फिल करोगे, और सिक्सटी परसेंट से जिनका कम है उनको तो कोई रैंक नहीं मिलने वाला। तो फिर आपके साथ थोड़ा सा ये थोड़ा सा अलग सीन हो जाएगा आपके साथ। तो उनके लिए मैं वो मेल कर चुका हूँ, रिप्लाई आता है तो उस पर एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। अब जो सिक्स पॉइंट है वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। जब आप अपना मार्क्स में जाके एडिट और अपडेट कर रहे होगे अपना मार्क, तो सिस्टम ऑटोमेटिकली चेक करेगा कि आपका पीसीएम परसेंटेज सिक्सटी परसेंट है या नहीं, इंग्लिश परसेंटेज आपका फिफ्टी परसेंट है या नहीं। तो अगर आप सिक्सटी परसेंट पीसीएम नहीं है, फिफ्टी परसेंट आपका इंग्लिश नहीं है, तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म प्रोसेस नहीं होगा, आप पहले ही रिजेक्ट हो जाओगे, आपका Normalisation में आपको कंसिडर ही नहीं किया जाएगा, क्योंकि आपका सिक्सटी परसेंट से कम है तो कोई फ़ायदा भी नहीं है आपको ऐसा कुछ करने का। तो बस इस पे डिपेंड करता है आप, तो इसीलिए यहाँ पे इंप्रूवमेंट कैंडिडेट्स का अलग सीन हो जा रहा है। तो उसके लिए अगर मेल का रिप्लाई आता है तो मैं आपको ज़रूर वीडियो बनाकर समझाऊंगा कि क्या उनका क्या सीन होगा। और बाकी ये अपना जाके एक बार कंफर्म जरूर कर लेना। और यही थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन इसमें दे रखा है कि अगर आपका सिक्सटी परसेंट से कम है तो आपका एप्लीकेशन प्रोसेस नहीं होगा। Now talking about the seven point, it is quite important because there are many viewers of my channel who are from Andhra Pradesh, Telangana and Kerala, and they keep asking that their twelfth standard marksheet, uh, contain both eleventh and twelfth marks, but it is clearly mentioned here that in the academic details of your application form you have to fill only twelfth standard marks and, uh, you should not have to fill the marks of eleventh standard or a combination of eleventh and twelfth standard. Now talking about the eighth point, it is all about the correctness of your application form. जितने भी आप डिटेल भरे होंगे एकेडमिक्स डिटेल्स में वो सारे करेक्ट होने चाहिए, क्योंकि वो बाद में वेरीफाई होता है आपके मार्कशीट से जो आप अपलोड करते हो, तो वो सब करेक्ट होना चाहिए। अगर आपका करेक्ट नहीं होता है, थोड़ा भी मिसमैच होता है, तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा और आपको कोई भी रैंक नहीं मिलेगा। और नाइन्थ पॉइंट है, जिन एप्लीकेशन एप्लीकेंट ने अपना रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट नहीं किया था, तो जो नया वाला पोर्टल खुला है उसमें नए एप्लीकेंट्स के लिए भी जगह है। अगर आपने फॉर्म फिल ही नहीं किया है अभी तक IMU CET का, तो आप फॉर्म फिल कर सकते हो। वन थाउजेंड, अ, कॉस्ट पड़ता है आपका फॉर्म का, वहाँ जाकर आप फिल कर सकते हो। अगर आपको मर्चेंट नेवी में अपना करियर बनाना है, B S C, B take या डी एन एस करना है, तो आप यहाँ पे जाकर एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो। और देखो यहाँ पे टेंथ पॉइंट भी वही सेम है, the registration portal allow new registration and who those who have missed, uh, registering earlier can register for UG and PG program of IMU. They should also ensure that all the details are entered correctly. आप नया जाके फॉर्म फिल कर सकते हो अगर आपने अभी तक फॉर्म नहीं फिल किया, और आपको सारे डिटेल्स सही फिल करने हैं वहाँ पे। सो गाइस इलेवन पॉइंट की बात कर ले तो वो एनसीसी कैंडिडेट्स के लिए है, और यहाँ पे क्लियरली मेंशन ये किया गया कि अगर आप ए सर्टिफिकेट होल्डर हो तो आप ए ही वहाँ पे सेलेक्ट करके अपना सर्टिफिकेट अपलोड करोगे। इन लोगों ने बहुत लोगों का एप्लीकेशन फॉर्म देखा होगा जिसमें वो लोग ऐसे बोलते हैं कि मैं बी सर्टिफिकेट होल्डर हूँ, बट जब सर्टिफिकेट आप लोगों ने अपलोड किया होगा वो ए सर्टिफिकेट होगा। तो आपको ऐसा नहीं करना है, जो आप सर्टिफिकेट होल्डर हो वही आपको आप वहाँ पर डालना है। अगर आपने सी ले रखा है तो सी करो, बी ले रखा है तो बी करो, या फिर ए अगर आपके पास है तो ए ही करो, क्योंकि अलग-अलग आपको इन, अ, बोनस मार्क्स मिल रहे हैं आपको अलग-अलग सर्टिफिकेट के लिए। तो आप कोई भी अपना ऐसे सेलेक्ट नहीं कर सकते कि मैं सी सर्टिफिकेट होल्डर हूँ और जब आप अपलोड कर रहे हो तो वो ए सर्टिफिकेट है। तो आप ऐसे पे आपको सही से रहना, क्योंकि आप अगर इसमें भी गलती करोगे तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। तो गाइस जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म का लिंक है जहाँ से मैंने ये नोटिस उठाया है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपने अभी तक फॉर्म फिल नहीं किया तो जाकर फॉर्म फिल कर दो। अगर आपने एडिट नहीं करा है तो आप जाकर वहाँ पे एडिट भी कर सकते हो लॉग इन करके।
तो आपको वो नीचे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। And this is the end of this video. और इंप्रूवमेंट कैंडिडेट वाला अगर मेरे को रिप्लाई आता है तो मैं उस पर एक वीडियो बहुत ही जल्द बनाने वाला हूँ, क्योंकि वो एक इंपॉर्टेंट इशू है। इंप्रूवमेंट कैंडिडेट्स के पास भी राइट है एक रैंक लेने का, तो उस पर मैं ज़रूर बात करूँगा। और ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक कर देना और इसको वीडियो को और भी ग्रुप में शेयर करो जो भी मर्चेंट नेवी का ग्रुप आप लोगों ने बना रखा है। और आपका मतलब अगर कोई डाउट रहेगा तो कमेंट सेक्शन पूछ सकते हो, और कोई स्पेसिफिक टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो उस पर भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। और चैनल को सब्सक्राइब कर देना for more informative video. Thank you for watching this video.